Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start a very important chapter of class 4th English, which is Helen Keller. Helen Keller एक अमेरिकन ऑथर और एजुकेशनिस्ट रही हैं। इनकी जो स्टोरी है ये काफ़ी मोटिवेशनल है आप लोगों के लिए, because बचपन में कुछ ऐसा हुआ था जिसकी वजह से she lost her ability of seeing and hearing, कि ये सुनने और देखने की जो इनकी क्षमता है वो चली गई थी, मतलब she became blind and deaf. लेकिन उन्होंने इन दोनों ही चीज़ों को ओवरकम किया और she was the first blind and deaf women to graduate from the college in United States. और उसके बाद जैसा मैंने कहा ऑथर भी है, ये लिखती भी थी। तो देखिए ज़्यादातर जो नॉलेज है आपकी लाइफ में वो आप सुन के और देख के ही परसीव करते हैं, ग्रहण करते हैं। अगर यही दो ना कर पाए तो दुनिया को समझना कितना मुश्किल है। तो चलिए इनकी कहानी पढ़ते हैं किस तरीके से किन्होंने इनकी हेल्प की। एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है जिनके बारे में मेंशन किया गया है चैप्टर में, उनके बारे में भी जानेंगे और किस तरीके से इन्होंने पढ़ना लिखना और वर्ड्स को एक तरीके से समझना सीखा। शुरू करते हैं चैप्टर। सबसे पहले वर्ड मीनिंग कराए जाएंगे आपको, उसके बाद रीड करेंगे, चैप्टर को एक्सप्लेन किया जाएगा। क्वेश्चन आंसर्स हम लोग दूसरी वीडियो में करेंगे। उससे पहले अगर कोई भी बच्चा नया हो चैनल पर, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। पहले उससे मैं आपको Helen Keller दिखा देती हूँ। देखिए ये रियल पिक्चर है उनकी। जैसा मैंने कहा ये रियल स्टोरी है Helen Keller की। First word is healthy. Healthy मतलब होता है स्वस्थ, बिल्कुल। इल बीमार, ब्राइट बहुत तेज़ बच्चा जो होता है, तीव्र बुद्धि वाला। लॉक्ड बंद, वाइल्ड जंगली, अग्रीड अग्री करना किसी बात पर मानना, स्ट्रिक्ट सख्त, काइंड दयालु, इम्पॉर्टेंट ज़रूरी। तो ये कुछ एक वर्ड्स हैं जो आपके चैप्टर में यूज़ होने वाले हैं। इसी के साथ चैप्टर शुरू करते हैं। It was summer of 1880. 1880 के समर्स की बात है, गर्मी की बात है। A healthy baby girl was born in a small town in Alabama. एक बिल्कुल हेल्दी बेबी गर्ल, बिल्कुल स्वस्थ बच्ची पैदा होती है एक छोटे से शहर अलाबामा में। Her parents loved her dearly, उसके पेरेंट्स उसको बहुत प्यार करते हैं, and named her Helen Keller, और उसका नाम रखते हैं Helen Keller. But one day, लेकिन एक दिन, the baby became ill, एक दिन जो बच्चा है वो बीमार हो जाता है। एंड डे आफ्टर डे, और दिन प्रतिदिन, हर फीवर स्टेड हाई, उसका जो बुखार है वो हाई ही रहता है, बहुत ज़्यादा ही रहता है।
Everyone in the family tried to help her. Family के सभी लोग कोशिश करते हैं उसकी मदद करने की, टू गेट बेटर, ताकि वो बेटर हो जाए, अच्छी हो जाए। But all they could say was, लेकिन आखिरकार सब बस इतना ही कह पाते हैं, there is nothing more we can do, इससे ज़्यादा अब हम नहीं कर सकते। The baby may not live, ये बच्चा शायद ज़िंदा ना रहे। वो इतनी बीमार होती है बचपन में। हेलन लिव्ड, लेकिन हेलन ज़िंदा रहती है। But she was not the same after her illness. Illness मतलब बीमारी, लेकिन अपनी बीमारी के बाद वो सेम नहीं रहती, पहले जैसी नहीं रहती। समथिंग is very wrong, कुछ तो बहुत गलत है, हर मदर सेड। उसकी मदर कहती है, वो सेंस कर लेती है कहीं ना कहीं कि कुछ बहुत गलत है। अब छोटा बच्चा है, बोल भी नहीं पाता, बता भी नहीं पाता कि क्या परेशानी है उसको। At last they found out what was wrong, और आखिरकार उन्हें पता लगा कि क्या गलत है वहाँ। The child could not see और हेयर। इतना ज़्यादा जो फीवर आया, कुछ ऐसा हुआ कि उनकी जो सुनने की और बोलने की जो एबिलिटी थी, she lost that. अब वो सुन नहीं सकती थी और देख नहीं सकती थी। The baby grew into a little girl. उसके बाद जो बेबी थी वो धीरे धीरे छोटी बच्ची हो गई। Her parents felt sorry for her. उसके पेरेंट्स बहुत सॉरी फील करते थे, बहुत बुरा फील करते थे उस बच्ची के लिए। Helen often cried and held on to her mother. Helen अक्सर ज़्यादातर रोती ही रहती थी और अपनी मदर के साथ ही उन अपनी मदर को हेल्ड करके रखती थी, पकड़ के रखती थी। Give the poor child what she want, her father would say. उसके पिताजी कहते थे कि इस बेचारी बच्ची को वो दे दो जो भी इसको चाहिए, जो इसको चाहिए इसको दे दो। Though Helen could not hear और सी, हालांकि हेलन देख और सुन नहीं सकती थी, she was a bright little girl, लेकिन वो बहुत ही ब्राइट थी। Some people thought Helen could not learn anything. कुछ लोगों ने सोचा हेलन कभी कुछ सीख नहीं पाएगी क्योंकि देख भी नहीं सकती है किसी को। अब देखिए जो बच्चा देख ही नहीं सकता उसको पता ही नहीं कि आसपास लोग कैसे होते हैं, कलर्स कैसे होते हैं, चीज़ें कैसी दिखती है, ऊपर से सुन भी नहीं सकता है। और जो सुनता नहीं है आप जानते हैं वो बच्चा अपने आप ही डम, गूंगा अपने आप ही हो जाता है, क्योंकि आप जब किसी को सुनते हैं तभी आप बोलना सीखते हैं, अगर सुन नहीं पा रहे हैं तो आप बोलना भी नहीं सीख पाएंगे। Her mother did not agree, तो सब लोग कहते हैं तो कभी कुछ नहीं सीख पाएगी, लेकिन उसकी मदर इस बात को नहीं मानती थी। Helen is very smart, she said and added. उन्होंने कहा कि हेलन बहुत स्मार्ट है, उन्होंने कहा और फिर आगे कहा the problem is how can we reach her. Problem ये है कि हम उस तक पहुँचे कैसे। आप किसी को सिखाना चाह रहे हैं, दिखा के सिखा सकते हैं, लेकिन वो देख भी नहीं सकता, बताकर सिखा सकते हैं, वो सुन भी नहीं सकता, तो हम इस बच्चे तक पहुंच नहीं पा रहे हैं, ये प्रॉब्लम है, अदरवाइज़ ये बहुत स्मार्ट है।
She is locked up inside her, वो अपने अंदर ही अंदर लॉक हो गई है, अंदर ही अंदर बंद हो गई है। Helen became to grow wild, Helen जो है वो वाइल्ड होने लगती है धीरे धीरे। ऐसे बच्चों को गुस्सा बहुत आता है क्योंकि अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते, क्या उन्हें चाहिए बोल नहीं पाते, तो वो धीरे धीरे वाइल्ड होने लगती है। बहुत वाइल्ड मतलब ऐसे जंगली होता है, लेकिन ऐसा बिहेव वो करने लगती है। She would not let anyone comb her hair, वो किसी को भी अपने बालों को कॉम नहीं करने देती थी। हर क्लोथ्स, उसके जो कपड़े हैं, वर ऑलवेज डर्टी, वो हमेशा गंदे रहते थे। She was often angry, वो ज़्यादातर गुस्से में रहती थी। Sometimes she even lay on the floor and kicked her feet, कई बार वो फ्लोर के ऊपर लेट जाती और अपने पैरों को किक करती रहती थी। Her parents thought that they should find a teacher for her, उनके पेरेंट्स ने सोचा कि हमें इसके लिए एक टीचर ढूंढनी चाहिए। Miss Sullivan, a young teacher, agreed to help Helen. Miss Sullivan जो कि एक यंग टीचर थी, उन्होंने अग्री किया। उन्होंने कहा कि ठीक है, मैं इस बच्चे की हेल्प करूँगी, to learn to see the world, इसको दुनिया देखना सिखाऊंगी। Miss Sullivan gave Helen a doll. Miss Sullivan ने हेलन को एक doll the, D O double L, spelt doll, D O double L मिलके डॉल बनता है। बोल के तो वो बता नहीं सकती, so she spelt the word, उन्होंने इस वर्ड की spelling with her fingers into Helen's hand. Helen के हैंड को लिया, हाथ को लिया और उसके ऊपर अपनी फिंगर से लिखा। पहले उसके हाथ में डॉल दी और हाथ से उसके ऊपर लिखा डी ओ डबल एल, ताकि वो फील कर सके, क्योंकि सुन नहीं सकती, देख नहीं सकती, लेकिन महसूस तो कर सकती है। तो इस तरीके से हाथ पे लिखा डॉल, ताकि उसको पता लगे कि ये जो हाथ में उसके चीज़ है ये कुछ ऐसी बनती है, लिख के वो बता सके। वर्ड्स से उसका इंट्रोडक्शन उन्होंने शुरू कराया। She made the letters with special hand signs, उन्होंने वो जो लेटर्स हैं उसके हाथ पे स्पेशल हैंड साइन से बनाए। Helen copied her teacher, Helen ने भी अपनी टीचर को कॉपी किया, फिर नकल की उसकी, एंड स्पेल्ट डॉल टू, और उन्होंने भी, उसने भी डॉल की स्पेलिंग लिखी। But she did not understand what she was doing, लेकिन उसको समझ नहीं आ रहा था, ये मेरे हाथ पे इन्होंने ऐसे लिख दिया, उसने भी उनके हाथ पे वैसे ही कुछ कर दिया, लेकिन उसको समझ नहीं आ रहा था ये कर क्या रही है वो Helen. Helen liked Miss Sullivan, Miss Sullivan बहुत काइंड थी, तो हेलन को वो पसंद थी। She was strict, हालांकि वो थोड़ी सख्त थी, बट काइंड, लेकिन दयालु भी थी, काइंड भी थी। She spelled a lot of words to Helen, और ऐसे ही करके हाथ पे लिख लिख के उन्होंने वो अलग अलग चीज़ें उनको देती रही। एक लेमन दिया, उसके हाथ पे L E M O N करके लिखा, कई बार लिखा, जिससे कि उसे पता लगे कि ये जो चीज़ उसके हाथ में है, जो थोड़ी राउंड है, छोटी है, ये इस तरीके से बनती है। तो उन्होंने कई सारे वर्ड्स इंट्रोड्यूस कराए उसके on her hand day and night to make Helen understand. दिन और रात वो उसमें लगी रही ताकि हेलन कुछ समझे।
वन डे एक दिन हर टीचर, लेकिन हेलन को अब तक ये नहीं पता लग रहा था कि ठीक है चीज़ें हैं वो कर रही है, लेकिन ये है क्या। जैसे हम लोग कहते हैं ना कि उसको ये नहीं पता लग रहा था कि अच्छा ये इस चीज़ का नाम है, ऐसे ये बनती है। तो एक दिन क्या हुआ, her teacher made Helen put her hands into running water. Running water में चलते हुए पानी में उसने हेलन का हाथ दिया, उसकी टीचर ने। Then she spelled W A T E R, उसने उसके हाथ पे W A T E R spelling लिखी, स्पेल किया उस वर्ड को। सडनली एकदम से हेलन अंडरस्टूड, हेलन समझ गई that W A T E R meant something wet, कि अच्छा ये जो ऐसे ऐसे लिखा गया है हाथ पे, इसका मतलब होता है कोई चीज़ जो थोड़ी वेट है, गीली है, रनिंग ओवर हर हैंड, ये जो मेरे हाथ की तरफ अभी जा रही है, मेरे हाथ को जो टी टच कर रही है चीज़ जो थोड़ी सी गीली लग रही है, ये ऐसे लिखी जाती है डब्ल्यू ए टी ई आर। ये तब हेलन समझ गई। शी अंडरस्टूड दैट, और उसको ये भी समझ में आया words were the most important thing in the world, कि दुनिया में वर्ड सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। देखिए हर चीज़ को इसलिए कोई नाम दिया गया है। सोचिए आपके आसपास जो चीज़ें हैं वो उनके नाम ही ना हो तो आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे आपको क्या चाहिए। मान लीजिए आपको कैंडीज़ चाहिए कि एक छोटी सी चीज़ होती है, राउंड होती है, बहुत कुछ आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, इस कलर की होती है, एक ठंडी चीज़ होती है, है ना, मीठी होती है, आइसक्रीम को एक्सप्लेन करेंगे। तो इसलिए हर चीज़ को नाम दिया गया है जो कि वर्ड्स हैं, और ये हेलन को समझ आ गया कि वर्ड्स को जानना बहुत ज़रूरी है, वर्ड्स सबसे इंपॉर्टेंट है दुनिया में। Words would tell her everything she wanted to know, और दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं वो उसको किससे पता लगेगी, वर्ड से ही पता लगेगी। और धीरे धीरे इस तरीके से उन्होंने उसको पढ़ना और लिखना सिखाया। न्यू वर्ड्स इसमें जो है डियरली मतलब बहुत प्यार से, इलनेस बीमारी, अग्री अग्री करना, मानना, इंपॉर्टेंट ज़रूरी। ओके, तो ये था आपका चैप्टर। होपफुली सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। और जैसा मैंने कहा कुछ आपको सीखने को भी मिला होगा कि, कि जो डिसेबिलिटी है, जो कुछ कमियां हैं हम में, उनकी तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए। जैसे कि मैंने आपको बताया हेलन की अचीवमेंट, एजुकेशनिस्ट रह चुकी है वो यूएसए में, उन्होंने अपनी बुक भी लिखी है, ऑथर भी है। तो इतनी कमियों के बावजूद इनको ओवरकम करके अगर वो कर सकती है तो आप तो बहुत कुछ कर सकते हैं। So that's all students, thank you so much for watching.